Hello friends, Kiran The Knitter पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस video में मैं आपके लिए बहुत ही सुंदर zigzag पैटर्न लाई हूँ। फ्रेंड्स, ये पैटर्न बुनने में बहुत इजी है और ये दोनों तरफ से एक जैसा ही दिखता है। आप इसको रॉन्ग साइड से चाहे यूज़ करें चाहे राइट साइड से यूज़ करें, ये सेम टू सेम ही नज़र आता है और बुनने में बहुत इजी है। ये देखिए, सीधी सीधी सिलाई है, बस थोड़ा सा इसमें कुछ करना है, उसी से आपका ये zigzag बन के आएगा। ये मैं आपको इसके दिखा देती हूँ। ये देखिए, एक साइड इसकी ये है, अगर फंदों के हिसाब से देखा जाए तो राइट साइड है इसकी, ये देखिए। और इसकी मैं आपको दूसरी साइड दिखाती हूँ। ये देखिए, ये रॉन्ग साइड है। अगर फंदों के हिसाब से देखा जाए तो दे, आप देख सकते हैं कि सेम टू सेम ये आ रही हैं। आप इस पैटर्न को किसी भी तरफ से यूज़ कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, इसको आप किसी भी प्रोजेक्ट पे यूज़ कीजिए, जैसे आप बेबी ब्लैंकेट बना लीजिए, इसका मोटी सिलाइयाँ लीजिए, मोटी वूल लीजिए, बहुत जल्दी जल्दी बन के तैयार होगा। cardigan पे डाल लीजिए, बेबी फ्रॉक पे डाल लीजिए, ऑल ओवर डाल लीजिए cardigan पे, चाहे चाहे इसका बॉर्डर बना लीजिए नीचे पाँच चार चार पाँच पाँच इंच का, तो बहुत सुंदर बन के आएगा। ये देखिए, आप इसको किसी भी तरफ से यूज़ कीजिए। ये देखिए, तो फ्रेंड्स, ये सिर्फ एक ही सिलाई का पैटर्न है। जो आप इधर वाली साइड सिलाई डालोगे वैसे ही सिलाई आप उधर वाली साइड डालोगे। थोड़ा सा फंदे गिनने में इसमें रहता है, बाकी आपको जब आप इसको बुनने लग जाओगे तो आपको इसका अंदाज़ा हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको बुनना स्टार्ट करते हैं। तो पहले मैं आपको बता देती हूँ कि ये पैटर्न मैंने थोड़ा बड़ा बनाया है। इसमें मैंने टोटल लिए हैं थर्टी नाइन फंदे, जिनके उनतालीस फंदे लिए हैं। तो ये जो पैटर्न है ये बारह बारह के मल्टीपल में चलता है, तो प्लस करने होते हैं हमें थ्री, तीन फंदे और प्लस करने होते हैं। तो आप हिसाब लगा सकते हो कि बारह बारह को तीन से किया तो बारह तेईस छत्तीस और प्लस तीन करेंगे तो उनतालीस। तो मैं आपको थोड़ा सा बुनने में थोड़े थोड़ा छोटे पे बुन के दिखाऊंगी। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने ये सत्ताईस फंदे लिए हैं, ए, तो इसको अगर बारह दूना चौबीस और प्लस तीन सत्ताईस हो जाएंगे, तो बारह बारह के मल्टीपल और प्लस तीन करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये जो फंदे हैं ये मैंने रॉन्ग साइड के लिए हैं, यानी कि उल्टी साइड के फंदे मैंने ये डाले हैं ताकि फर्स्ट जो रो है वो उल्टी साइड में आए। तो ये हम सीधी साइड मानते हैं, यहाँ पे जो बुना जाता है, तो इन फंदों को हम सीधा मानते हैं और इनको हम उल्टा मानते हैं। तो मैंने उल्टी साइड के फंदे डाले हैं और इसका वीडियो मेरे चैनल पे है कि आप उल्टी साइड से कैसे फंदे डाल सकते हैं। तो उल्टी साइड से फर्स्ट रो स्टार्ट करेंगे तो बढ़िया रहेगा। तो फर्स्ट रो रॉन्ग साइड बोल लेते हैं हम, वैसे तो इसकी साइड कोई है नहीं, पर मैं आपको बताने के लिए तो रॉन्ग साइड के ये फंदे लिए हैं। तो फर्स्ट रो जो है आपकी वो सारी की सारी सीधी बुन के आएगी। सॉरी फ्रेंड्स, ये फर्स्ट रो नहीं है, ये इसकी बेसिक रो है। फर्स्ट रो तो जो इसका आएगी वो आपको आ, हर बार वही रिपीट करनी है, तो हम इसको बेसिक रो बोलते हैं, फर्स्ट रो नहीं बोलेंगे, क्योंकि ये अब आपको रिपीट नहीं करनी है। एक बार आपको ये बेस देने के लिए इसको पैटर्न को ये आपको सीधी बुन के कंप्लीट करनी है। सारे फंदे आपको इसमें ऐसे देखिए सीधे बुनने हैं। बहुत ही इजी पैटर्न है, तो इसीलिए इसको हम थोड़ा उल्टी साइड से स्टार्ट कर रहे हैं, क्योंकि उल्टी साइड से ऐसे वाले फंदे दिख रहे हैं और सीधी साइड में हमारे ऐसे वाले होते हैं, तो इसमें थोड़ा सा ऐसे आ जाएगा तो अच्छा लगेगा। तो बेसिक रो सारी की सारी सीधी बुन के कंप्लीट करते हैं। ये देखिए ऐसे, तो ये मैं कर लेती हूँ पूरे बुन के, फिर दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, बेसिक रो मैंने ये सीधी बुन के कंप्लीट कर ली है। ये रॉन्ग साइड में थी, उल्टी साइड में थी। तो अब हम आते हैं इसकी सीधी साइड में। वैसे तो इसकी सीधी उल्टा साइड है नहीं, पर मैं फंदों के हिसाब से आपको थोड़ा सा बता रही हूँ इसमें। तो चलिए रो वन स्टार्ट करते हैं। तो आप याद रखेंगे इस रो को अच्छी तरह से, क्योंकि यही आपको आगे आगे दोनों साइड रिपीट करते जाना है। तो यहाँ पे रो वन राइट साइड, तो बुनते हैं सात फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। देखिए दो, चार, छः और ये सात। सात फंदे सीधे बुनने के बाद आपको दो फंदों का एक करना है पीछे को बुनते हुए। ये देखिए ऐसे दो फंदों का एक करेंगे पीछे को बुनते हुए। अब आपको फिर से चार फंदे सीधे बुनने हैं, एक, दो, तीन और ये चार। चार फंदे सीधे बुनने हैं और यहाँ पे करेंगे एक फंदे के दो फंदे करेंगे, यानी कि एक फंदा इंक्रीज़ करेंगे। ये देखिए पहले तो हम फ्रंट लूप से इसको बुन लेंगे सीधा फंदा, फिर हम इसको बैक लूप से बुन लेंगे एक और फंदा। यहाँ पे हमारा फ्रेंड्स एक फंदा बढ़ गया है, ये देखिए ऐसे। अब हम क्या करेंगे, पांच फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। पांच फंदे हमने सीधे बुन लिए। अब यहाँ पे फिर से दो फंदों का एक करेंगे। इसको फिर सिर्फ आपको फंदों की काउंटिंग अच्छी तरह से रखनी है। ये देखिए दो फंदों का एक कर दिया बैक लूप से बुनते हुए। अब आप चार फंदे सीधे बुनेंगे। ये देखिए एक, दो, तीन और ये चार। चार फंदे हमने सीधे बुन लिए। अब फ्रेंड्स यहाँ पे एक फंदा आप वैसे ही बढ़ाओगे जैसे आपने पहले बढ़ाया था। ये देखिए, एक ऐसे सीधी तरफ से एक बार बुनेंगे इस फंदे को और फिर इसको बुनेंगे बैक लूप से। एक फंदे के हमने बना दिए दो फंदे, ये देखिए ऐसे, और लास्ट का फंदा है इसको आप सीधा बुनेंगे। तो फ्रेंड्स आपने ये रो देख ली है अच्छी तरह से, बट फिर भी मैं आपको बताऊंगी, अभी आपको ये जिग जैग दिखाई नहीं देगा। आपकी चार पाँच छः सिलाइयाँ ऐसे बन जाएंगी, फिर आपके अपने आप ही जिग जैग बनने स्टार्ट हो जाएंगे। तो अब आते हैं इसकी रॉन्ग साइड में। तो मैं आपको एक बार फिर से ये जो रो वन मैंने डाली है ये रिपीट करके दिखाती हूँ ताकि आपको रिवाइंड हो जाए, दोबारा आपको पता चल जाए कि वही रो है जो हमने उधर से डाली थी। तो स्टार्टिंग में हमने बुने थे सात फंदे, तो हम बुनते हैं यहाँ पे सात फंदे। ये देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। सात फंदे बुन लिए हमने। अब यहाँ पे करेंगे हम दो फंदों का एक, एक फंदा ये और एक फंदा ये, बैक लूप से करेंगे दो का एक। ये देखिए ऐसे। अब फ्रेंड्स हम बुनेंगे चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। चार फंदे सीधे बुन लिए। अब हम वहाँ यहाँ पे फंदा बढ़ाएंगे। एक बार हमने सीधी तरफ से बुन लिया और उसी फंदे को हम एक बार बैक लूप से ऐसे बुन देंगे। तो यहाँ पे एक फंदा बढ़ गया है हमारे पास। अब पांच फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। पांच फंदे मैंने सीधे बुन लिए। अब यहाँ पे फिर से दो फंदों का एक करेंगे बैक लूप से बुनते हुए, देखिए ऐसे। अब हम बुनेंगे चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। चार फंदे सीधे बुन लिए। अब यहाँ पे एक फंदा बढ़ाएंगे। ये देखिए, ये मैंने फ्रंट लूप से बुना और उसी फंदे को मैंने बैक लूप से बुना। तो आप देख रहे होंगे जो मैंने पहली सिलाई डाली थी वैसे ही मैंने ये रिपीट करते हुए पहली सिलाई को मैंने डाला है। ये देखिए ऐसे। अब मैं आपको दिखाती हूँ।
देखिए फ्रेंड्स, पैटर्न की दो सिलाइयाँ मैंने डाल दी हैं। एक तो हमने बेसिक डाली थी, वो मैं काउंट नहीं कर रही हूँ। जो मैंने पैटर्न डाला है एक और ये दो सिलाइयाँ मैंने पैटर्न की डाल दी हैं। आप देख सकते हैं कि आपके ये जिग जैग दिखने शुरू हो गए हैं। ये देखिए, ये आपके जिग जैग दिखने शुरू हो गए हैं। तो जैसे भी जैसे ही आप पाँच छः सिलाइयाँ डाल लोगे इसमें तो ये आपके ये जिग जैग बन के आ जाएंगे। सिर्फ आपको क्या करना है, फंदों की काउंटिंग अच्छी तरह से रखनी है। ये जो हम घटा रहे हैं या बढ़ा रहे हैं ये इधर उधर नहीं होना चाहिए। अगर इधर उधर हुआ तो आपका ये पैटर्न ख़राब हो जाएगा। तो आपको फंदों की काउंटिंग जो मैंने लिख के भी इसमें दी है इसीलिए कि आप एक बार नोट कर लीजिए और उसी हिसाब से आप इसमें फंदे बुनते जाइए तो आपका ऐसा ऐसा देखिए पैटर्न, ये मैंने थोड़ा बड़ा डाला है, जैसे मैंने आपको बताया था कि मैंने इसमें फंदे ज़्यादा लिए हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, अगर आप जो रो नंबर वन मैंने आपको बताई है वो आगे आगे ऐसे आप रिपीट करते जाएंगे तो आपका देखिए ऐसा ऐसा दोनों तरफ से सीधी और उल्टी तरफ से एक जैसा पैटर्न आता जाएगा। तो आप बहुत सारे इसमें प्रोजेक्ट बना सकते हैं। आप इसमें ब्लैंकेट बनाइए, बहुत सुंदर बन के आएगा। मोटी वूल और मोटी सिलाइयाँ, जैसे आप इसमें आठ नंबर की या छः नंबर की ऐसे मोटी सिलाइयाँ यूज़ कीजिए, बहुत सुंदर बन के आएगा। और फ्रेंड्स मैं आपको इसकी एक बार मेज़रमेंट भी करके बता देती हूँ कि जो थर्टी नाइन स्टिचेस मैंने लिए हैं उसमें इस, ये पैटर्न कितना बन के आया है। तो आप यहाँ से देख सकते हैं ये लगभग लगभग इसमें पौने पाँच इंच ये पैटर्न बना है। तो लगभग बारह सेंटीमीटर आप इसमें ये थर्टी नाइन स्टिचेस में ये पैटर्न बना है। तो आप ऐसे ही इसको मेज़र करके जब आप अपने प्रोजेक्ट पे किसी पे डालते हैं तो आपको कितना चौड़ाई बनानी है प्रोजेक्ट पे, तो आप ऐसे ही थर्टी नाइन स्टिचेस डाल के इसका पैटर्न मेज़रमेंट करके उसी हिसाब से प्रोजेक्ट के लिए आप स्टिचेस डालिए तो आपका प्रोजेक्ट जो है बहुत सुंदर बन के आएगा और बिल्कुल भी उसमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो अब आप भी बनाइए, ये बहुत ईजी पैटर्न है, अपने किसी भी प्रोजेक्ट पे आप बना सकते हैं। और please subscribe, like and share. Thank you.